आज के इस समारभू के उस्ताव पुरुष तर्में पुपादे ये उस्ताव करवाने के निमित तोर करता दों देमिशन करता दोंजी इस समारों के लिए वो बात से आये यही के इसी स्कूल के अगर्मों दोंजी इस समारों में आये यही से चुदे गए अमनपटे मंत्री दीए और कपिन दिमारी की जब मैं शून्य काम में होता हूं तो उनकी बहुत क्रपा फूर्बर बेई गिरिक तकी दोंचे ही एसी मानोी का लोबसारीम है बेसे निमारी का लोग सानी, बेसे पुनिरी का लोग सानी, बेसे पाग रचनाई, तो पढ़ता हम, इसलिए पढ़ता हम, कि मेरा नरा वहां बड़ा है। अल्यार शत्रुटी और मित्रुप, आप कम से कम तीन साड़े तीन गहन्ते के सुन रहे हैं, मैं सुनने के बाद एक शारीरिक प्रक्रिया होती है, कुछ सुन्ते सुन्ते आपका शरीर बिल्कुल जीना प्रक्रिया होती है। तो सुनते सुनके आपका शरीर बिल्कुल धीला पनाव रही और अपने में स्वायत कर दो जाता है। ऐसा मुझे आज यहां बैठ कर वो महां बैठते हुए सुनते हुए लगा। एसी स्थिति की एक अजवायता ये भी होती है कि खुद कुछ करने की इच्छा नहीं होती है। उसको शास्त्रों ने सक्चिदान जिट की स्थिति का आपकी इच्छा नहीं होती कुछ करने की। क्यों कि जब तू हो रहा है आसपास तो उसमें होने का सुख ही अपने आप में सबसे बड़ा प्रमान होती है। लेकिन बिना कुछ बोले और अपने आप में स्थित और मगन मैं चला जाओं। तो शायद आपको निराशा होगी और ये भी लगेगा। ये क्या आए और चले गए अपने ही सुख का इनको ख्यार गे और तुसी की उम्मीटों का नहीं है। तो मैं कुछ बात आपसे करता हूँ। एक बात की ख्रमा करता हूँ। कि मुझे जोशीटी और खपिल के बारी गुणों की बात सुने के बार और इन कमिता उनके बारे में के कुछ कहूँगा या उस समय के बारे में कुछ कहूँगा। गर्वीम पीच में मेरा गंठा गुद जा लगी तो आप यमस समझना कि में घुद्टामू कर गया深入 मैं जिस मनस्थिती में हूं उसमें ये वियूद् कुल संभव है कि मेरा गंठा गंठा गणा जारा है जिसने नरा गणा-गंने के बस उगे कि मैं उसको महसूस करता हूँ, इसलिए मेरा गना गुंद रहे लगाता है। उसके लिए एक शमात है। मित्रो, मैं हिंदी की आज की अविकार का अध्येका नहीं है। कफिल्टी वारे जो बाते केही हूँ, वो शायद अपनी परे सही हूँ, लेकिन होगे नहीं पड़ते हैं, को मैं भी आज के शाहित को कोई बहुत नहीं पड़ता। मैंने अवसर्पत्रिकाय रहा है। मैंने शोग वाज़ती को कहा दी कि मैंने इतनी पर्पत्रिकाय आती हैं हुगे से की भी नहीं पनी। तो उन्होंने कहा कि आप बहुत शोभागवा हैं कुंकि बहुत सारी फिल्फियूर के विवादों से आप बच्ची जाते हैं। अना ही बहुत से विवादों ही खड़े करके लेकिन सच मैंने पढ़ता हूं। और इसलिए कभी यह हुता है कि रगोल जीती ने समय रहते भुगा दी। हमारे में प्रमगलेट जब्राद जो कि खुद भी बहुत बढ़े कुश्चित कभी है। वो कुई अपनी पिताह भरा कर दे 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 अभी अशोग बाजपी दे दे अभी केदारनात सिंह दे अभी इसे लोग दे तो मैं बुड़ा भुख उसमें से पढ़ लेता हूं। लेकिन मैं अपना सबसे अच्छा समय हभीता पढ़नेनी ही पुजाता। मैरे तीन पुरिय कभी जीवन में एक हरीवर्ण श्राय दर्जन जब वो गावन प्तावन में इंडोर आये थे और मैं होलकर पॉलिच अब जयाती था तो मैंने उनको कि ठीकी ठीकी जब आप आएंगे तो आपके श्रुताओं में एक रड़ता ऐसा होगा जिसको आपसे ज़्यादा आपकी परिताएं जाब होगा। ऐसा मैंने उनको लिखा। और अभी वी जो कि वो उनको समान मिला और उनका पुत्र घरगर इने से करुता पढ़ने लगा। तो मैं पीवी पर दें रहा तो मैंने वो पूरी की पूरी करुता जों सुना तो किताब से पढ़ा। वीवन की आपा धादी में को वक्त मिला वो अभिताव बच्चनी पढ़ी थी वो मैं तुछी तुछी में सुना सा। तूसरे में पीए कभी और जिनके कारण में उशनकर रखुमेंटी से मेरे मेरा घ्रॉपा तो जिसकारणी उस तक पढ़ने में मुझे पित लगा वो मवाली पिसाद मिश्च। और तीसरे अभी कभिंतिवारी बात कर रहे थे तो मुझे बार-बार उनकी कभिताया लागीं थी वो पिएस ते ने इन तीनु की पूर्या संद्ध तेने सारा दिखा हुआ मेरे पास है और मैं उसको अपने पास रखता हुआ। अभी यह सबीली बात कर रहे थे उसमें यह है कि in my end is my beginning और वो पिप्रिशन के सारी शुक रुताय वो प्रज़र्ट उसमें time past is time present, time present is time past, time past and time present are hope, present is time present. There is no end to time. Time can be conquered only through time. जार को महाँकाद ही बीच सकता है और कोई नहीं बीच सकता है। यह सब कियते ही ने बहुत अच्छी तरह से बताया है। तो वो में पढ़ता रहता है। लेकिन इस समय रहती मिने बहुत चाव से पढ़ी। इस कारणचरी की आए श्राम को यहां बोलना है। इस कारणचरी की वो पहली कविता ही जो वो स्कूल के बच्चों के बारे में वो पढ़ाते हैं। पढ़ा रहे हैं। इस स्कूल की भी बारे में वो कहते हैं। और कहते हैं कि समय रहते हैं हमको वो स्कूल महां का पढ़ाना दो जो जो तो उस कारणचरी में पढ़ना शुरू किया। अपर उदम ने कहीं चाया हैं दिखते हैं। तो मैं ने वो तूरी पढ़ी। तूरी ही नहीं पढ़ी। अभी रेल में आज सबे रहे हैं। तर उस कुच्चों की बार भी में पढ़ी। रगुबरी शीदी ने लिखा है कि उसमें घुवाडी के शर्द आते हैं। और उस कारण से उसमें स्थानियता अधिवादी का वो सारे शब्द में निकालें। और मैं देखता हूँ कि मेरे पच्चतन में, मेरे घर में वो सारे शब्द होगे। और वो गुवाडी के कैसे होगे। वो मानवी के। तो यह कपिली प्राण बोलना कि स्वायतता, स्थानितता, सुप्रीम, वो उसको कोई पार नहीं कर सकता। वो गुवाडी में भी सथ्य है वो मानवी में वो सारे शब्द मैंने एक देखती है। कैरिया, हिज्रा, कंडा, तुकुर्टुकुर्, किनिया, पूर, हरियाना, वागुण, चकर धिंदी, नमाग, उनिये, खोला, कसार, वकावली, हनिकन, ओटी, अजोध्या, उटी कोडी, ओचेपन, खीसे, आकर, लभू, गुंखंडी, दरवज्जे, खोस देते हैं फूला, वड़, कस, ओची, जोमल, इदनी, ओपनों, ठिगा, धिर्वी, ये सारे शब्द मैं बस्तन में इस्तिमाल करता था, वो गोचन मैं मालता हूं कि मालवी के शक्त है, अब ये कहने की बात मैं कहता हूं कि, मैं जहां कहीं नहीं जाता हूं, तो हिंदी वाले बहुत मिलते हैं और कहते हैं कि, अब इसे आप हिंदी मालवी सुनें, और मुझे इसका बहुत गर्म होता हूं. मैं जब बच्पन में प्रेम्चन को पढ़ता था, तो एसे बहुत से शक्त थे, उनकी खाशा के, जब कि प्रेम्चन सबसे सरल, गाहिया आधी आधी पहे जाते हैं, जो मेरी समझ में नहीं आते थे. बड़े होनी की बाद मुझे समझ में आये, कि वो इसलिए है, कि वो भोजपुरी हिंदी का उपर असर था. तो एक प्रकांधि उध्मान ने एकमान में कहा, मैंने उटको कहा, कि आप मेरी हिंदी को मालभी हिंदी मन कहिएं, आप जो हिंदी बोल से हैं, वो भोच्पुरी हिंदी है स्री लाक्सुति जिस हिंदी में लिखते हैं वो अमदी हिंदी है और दूसरे कभी बितने भी लिखते हैं उनके बूल में भी उनकी भाषाएं अगर उन भाषाओं को लेकर आप समझते हैं कि हिंदी का कोई उक्सान नहीं हुआ तो मानवी हिंदी से भी कोई उक्सान नहीं होगा और हिंदी के सबसे अच्छे लेकर माफ कीजे बनारस किलावा आदिसे नहीं आये वो सब इस मोचंगावाद और तिंदोर तक जाने रहे हैं उनके नाम मैंने कहें साहा की माखनदान चतुरवेदी से बहता किसी ने को किया हो तो मुझे बताईए चिरगाव के जासी के पास के हमारे वेपनिक्सरण योगती थे दिनकर्थी थे उसके बाद धवानिकसाद मिश्व वो चान में जो कमिता कर देते हैं वो हिंदी का वो कोई कभी करके बता कर देते हैं हमारे परसाइटी ने जो हिंदी लिखी यद्ध की वो कोई अगर लिख सकता हो तो लिखके बता कर देता हैं प्योंकि स्थानिता की हसी उडाना और उसको हिंदी राठवाटा नहीं रहे जिए अगर अंगर इसथानिता की बाद करें संस्कृत से जोड़ो अगर नहीं जोड़े तो हमारी परंपरा से नहीं जोडोगे यह सब बातें अपने यां बाउख चलती इं और इनमें पीछे वही मांसिकता है जो संस्कृती बरबबरा आधी के बारे में अधी कफिल भी ने बता है कि हमारे देश्ट में की जो दिमाग है हमारे अपने लोगों का वो कोई कम तोपनी रेश्टिक दिमाग नहीं है अगर वो भारती दिमाग होता तो महात्मा नाधी को इस देख में सिरे से खारिब नहीं किया होता क्योंकि 200 साल के इधियास में भारत के बारे में इतने भी सपने इसके लेताओं ने देखे उन सब के मूल में यूरप से लाया गया भारत का सपना था एक मात्र महात्मादाधी का सपना भारत का सपना था और आजाधी के बाद हमने उसको बंडल बना कर जम्ना नदी में दुगो दिए अभी कई मुझे बाटन देना था को मैंने कहा कि हमारे माधनाड़ी ने लिखा कि देश घप्ति पितने भी थे सब पदले कीर्पी निचोड चले शक्ते रावी के तक ताई यगना के तक पर पोग चले तो वो सब लोग जो भारत को भारत बनाना चाहते थे उनको हमने कहा कि महात्मादाधी हमारे काम के नहीं है क्योंकि इस देश को चलाने वाला इस देश को वर्च सुपर रखने वाला दिमाग भारत का नहीं पश्चिन से फ्रट्ट हुआ भारती दिमाग है और इसलिए हमें कपिक दिवारी इतने दुप से बोल रहे थे कि हम अपने औरों को, मुदाओं को, औरों को, आधी को क्यों ऐसा मानते हैं कि वो पासे हैं एक फ्रांस में शब्द है कि जो भी गया, समात हो गया, ऐसे लोगों के बारे में हम उनकों होते हैं और एक टांग, एक रूसी की द्वान में बहुत शोग करके बताया भारत का जो आदि ग्रत है, रिगवेद, उसमें कम से कम चोसट शब्द मुंडारी भाषा से आये होते हैं अब रिगवेद लिखने वागों को, अगर मुंडारी लोगों से मिलना कुलना उनके साथ रहना का फ़सकार नहीं होता तो वो जोसक शब्द रिगवेद में नहीं आ सकते था, अगर मुंडाओं की संस्कृती से वेद निकले हैं, वेदिक संस्कृती से मुंडारी निकले हैं अगर ये आप कहें, तो आपको इस देश के लोग खदेवने पर उतालूप हो जाने हैं लेकिन इन मुंडाओं में, इन पोर्टूं में, इन में, वो सब बताया हैं जिससे संस्कृतियां, सभ्यताएं बनती हैं और हम उनको उसी उपनिवेश वागी नजर से, उसी नागरी नजर से देखने की कोशीट करते हैं जो अंग्रेजों में और पूरे येरोप ने हमकों सिकाया मैं बहुत जगरने के बाद में समझ में आया कि जब अरस्टू और उनके शौक्रेजी और आधी लोगों ने सोचना चालू किया तो उन्होंने कहा कि मनुफ चार तत्मों से बना दी उसके पहले से हम कहते आ रहे हैं कि मनुफ पाच तत्मों से बना दी उनके और हमारे चार उपाँच तत्वों में क्या फ़र्ग है तो सबसे बड़ा फ़र्ग आकाश सब्प जा हम माते हैं कि आकाश तत्व भी मनुष्य को बनाने वाला एक तत्व है तब मुझे समझ में आया कि जिसको हम भारतिय समस्कति कहते हैं वो आकाश की समस्कति है पूरी पर्ष्टिन की समस्कति समुत्र की समस्कति है और उसलिए उसमें समय सीमित है उसमें भूफान आने वाला है उसमें नहीं दूपने वाली है उसमें सारा वाला वरत वो उसको मान के रख देने वाला है क्योंकि वहां का मोसम वहां की संस्कति की तरह समुद्र से संचालिक है हमारी संस्कति और हमारा जीवन अनंत से आगाट से संचालिक है इसलिए समय की हमारी अवधारणा और समय की उनकी अवधारणा दो फिल्कुल अलग अलग ती है हम आज यहां घर्दा के स्कूल में होते हुए 21. सदी के 7. मैंने की 8. तारिक में होते हुए भी हम अनत में हैं और जो अनत में हैं वही आज यहां है इसको हर्मन हैस ने अपने सिदार नाव के नाट को पन्याद में बहुत अच्छा समझाया तो कहता है कि पानी की वो मूँ दो मूँ गदोदरी पर भी है जहां में अड़ा हूं वहां भी है और जिस समुद्र में वो मिल रही है वहां भी है क्योंकि ये पानी समय की तरह अनगत है इसको जहां से भी आप उठाएएगे ये पानी ऐसा नहीं कि पश्चिन में लोगों को समझ नहीं आता वो कहते हैं कि भार्तियों को खुली जगे से कभी दिक्कत नहीं होती वो पश्चिन के आदमी की तरह वो जो जो रिखते हैं उसको भरने की कोशिश नहीं करते क्योंकि वो अनंत में बहुत स्वस्थ होकर जी सकते हैं क्योंकि वो अनंत को जानते वास्कल ने कहा कि पश्चिनी आदमी की बेज़री ये है कि वो धोड़ी भी स्पेस को बरदाट नहीं कर सकता वो तकाल उसको भरने की कोशिश करता और इस भरने की कोशिश के कारण वो लंगड़, लंगड़, कच्रा, भूटा, जो जो भी मिलता है उसको सब को भरता जाता है और उसको महिमा मर्जित करके इतिहास करता है तो ये जो अलग-अलग समय के अलग-अलग प्रकार की जीवन अवधानाय हैं ये सच कुछ अगर कोई काम करे तो कुछ एक-दो हजार लोगों को कुछ जीवन परियंत बल्कि एक-दो जनम लेकर काम करने की जलिदर की हम क्यों दूसरों से धिन्न हैं और क्यों हम अपनी धिन्नता में रहने के लिए स्वायत और स्वतंत्र हैं ये स्थापिक करना बहुत मुश्किन है क्योंकि वो आता पिचारा गिल्ली वाला ओ कहता है क्यों ये तो ग्लोबलाइजेशन है जमानाय है और आप तो बात कर रहे हैं कि ये होना चाहिए और वो होना चाहिए और वो होना चाहिए दुनिया में सब ही हो जाए क्योंकि विना ग्लोबलाइजेशन के अब दुनिया ठीकेगी नहीं तो यह मानकर अपने वीचारे शरत्वाद और यह मानकर अपने वीचारे मनमौन सिंग और यह मानकर अपने मौन्तेक सिंग और जितने की बड़े बड़े विद्वान है वो कहते हैं कि भारत की खेती तो कतनों हो नहीं उस तरह से हो इनी सकती खेती जैसे आप करते हैं क्योंकि वो तो अनाजिक खेती है वो पोसादी थी आपको खेती तो वेसे ही करनी पड़ेगी जैसे की वो अमरीका में होती है और अमरीका में ऐसी खेती होती है कि जब सेंस्स होता है तो किसानों का विवसाय उसमें शामिल नहीं होता है क्योंकि इतने किसान मचे हैं कि उनकी जो जनगनना होनी चाहिए वो निरण ठक है अगर भारत में सिरफ पांच करोड किसान खेती में रहेंगे तो वो जो 65 करोड लोग हैं वो कहा जाएं उनने आईटी में इसी कार वो विचारे दिरी भंबई मगरास सब जगे कलकते जाकर वो वहां की मनिल बस्तियों छुप्डी ढोप्डियों में रहेंगे वो पकाने साफ करेंगे वो परतन मांजेंगे वो सफाई करने के काम में लगेंगे क्यों क्योंकि इस सभ्धिता में मान लिया है कि बिजली गाडी मकान टेलिजन ये वो आदी सब अनिवार्य है इसके भिनाजोटी जीवन दीता है वो सभ्धिता का जीवन नहीं दीता है एक बार मैंने बाहर पूछा कि आपको क्वानिटिय फ्लाइफ की बात करते हैं न आदी वासी को जो हवा मिलती है वो आपकी हवा से बहुत चुद्ध बहुत ठीक और बहुत स्वास्त बर्दक है आदी वासी को जो पानी मिलता है वो आपके पानी से बहुत बेतर है आदी वासी इन जंगलों में रहता है वहाँ उसका धीवन सबसे स्वास्त कर है अब आप बताईए कि ये किसने ताई किया कि जो शहर में रहेगा जो न्यूर्क में रहेगा जो पेरिस में रहेगा जो जपान में रहेगा जो बंबई में और दिली में रहेगा उसी का घीवन प्रमान है और वाकी लोगों का घीवन है तो बेकार है एक इसक्ता ही ते आप के दो नहीं जीने रहें लेंडेस हमारा ऐसा है यह वहा थी किससे प्रगती ना की जाती है कि बिजली कितनी खपाई तेल कितना खपाया फ़लाचीत कितनी खपाई फ़लाचीत कितनी खपाई उसके गंजम्शं से लाइफ का स्थर्भ वानिक्यू दी ल जीवर ज्यादा क्वालिटी लाइफ का है लेकिन आपके सारे लिवान कह रहे हैं कि अगर आपने वो जंगल का नया आदी लियों आने वाला है ना जिसमें जमीन जंगल की आदी वासियों को दी जाएगी वो अगर लादिया तो इस देश के जंगल भी नच्ट हो जाएगे इस देश की वाइड लाइफ नच्ट हो जाएगी एक कीटे को शेर को जीवित रख दे के लिए आप आठ करोड हादी वासियों को दिल्ली गंबई कलकर्टा के इसलम में फेख देना चाहते हैं ये कौन सी संब्यता है ये कौन सी संब्यता है जिसमें आप लोगों को उनके जीवित से उखाड़ कर वहां फेके तो मित्रों बाइबिल में बहुत अच्छी प्रसित कहां ये कि जब आदम ने वो वर्जित फल चक लिया तो उसके बाद धुद्वान ने उसको हीडिन के गार्ड़न से बाहर विका दिया वो पश्टिनी संब्यता का हर आदमी अपने बगीचे से इश्कासित है इसलिए वो मेरा बगीच्चा और मेरा चूदा भी नष्ट कर देना चांदा यह चूले की पर एक कविता है इसी और मैं चाहता हूं कि वह आप जरूर देखें क्योंकि वह चूले की कविता नहीं है वह वेसी करता है जहां हम अपने सारी जड़ों के सांथ सुना है आपको यह प्राइट भी सुनाएं कि वह अची करता है नहीं है नो कि वाई फोकल कदा नहीं कि कुछ फोड़ी बहुता भी होता है यह कविता है मिट्टी का चूला गवा था मा के प्यार कितनी पक गई थी उसकी दीवाने लगातार सालों आच सहते जैसे मा की एक एक माती चूला धले पुरे परिवार का इतिहास था जब जब चूला फरकता था कोई अतीती कभी भुखा नहीं जाता चूला हम भाई बहनों माता पिता में गेर नहीं था चूला घर को घर करता था हमने चूले को कभी हुजा हुआ इदास नहीं देखा जैसे इदास अब तुम इस चूले को भुखानी चाहती मैं अपनी जड़ों से कटकर कैसे बलत सकते हुआ अब अब ये कविता अभी विद्वान वो कहेंगे और लिखेंगे भी अब दर्मेंद पारे जो है वो उत्तर आदूनिक्ता से काफ़ी प्रवा जुके अर आजकर हिंदी में उत्तर आदूनिक्ता का वैसा ही जो जंडराजिशिसे कपिल दिवारी कह रहे हैंते कि इतनी पिपनिया बिना गाह समाज, बिना पाढ़र समाज की रही रही है कुछ कि उत्तारादुनिक्ता च्छिक्त方面 चल रही है और मादब से आये है, कि उन्यूंदी का हlar बड़ा लेकर जाने हłę मुद्स किय और उसमें करता लिखने की कुशे आधि अब उत्तारादुनिक्ता जिसको कहते हैं उसकी सबसे बड़ी निशानी है